कि यह जो है ना यह कली आया है और है कि है लो है कि है लो गुड मॉर्निंग वेलकम बेक टो न्यू व्लोग तो कैसे है आप सब लोग उमीद करती हूं बहुत अच्छे होंगे तो आज है से टेड़े और अभी जो है न यहाँ पर मेरा लंच का प्रिप्रेशन चालू है अभी टाइम जो है कुछ ज्यादा भी नहीं हुआ सिफ साड़े ग्यारा ही बज़े है और यहाँ पर लंच की तयारी चल रही है और बाहर जो है ना बारिश बहुत हो रही सुबह से मतलब क्लामेट आज कुछ ऐसा है ना कि एक पांच-दस मिनुट क कुछ ऑप्शन रहा नहीं तो फैन के पास ही जो है ना कपड़े वगर सथ सुखाने पढ़ते हैं तो अभी जो है यहाँ पे मैं बना रही हूं बना रही थी खाना तो चलो चलते हैं किचन में और बनाते हैं अपना खाना हेलो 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 तो यह जो है ना बैट कर रहे थे अपना कुछ काम और यहाँ पे किचन में जो है ना मेरा चावल का पानी जो है गरम हो गया है शायर देखती है हाँ हो गया है अभी चावल दो के इसमें डालूंगी और आज तो सैटर्ड़ है ना तो बने गा वैच तो आज है सैटर्ड़ इसलिए जो हैना आज घर में वैच मेनू रहेगा दाल बनाऊंगी शायर देखती हूं लेकिन थस्टे को यह जो हैना डाल बनाई थी देखती क्या करना है गर पहना इनसे पूश्टी अब फिलाल तो मैंने चावल के लिए पानी चड़ा दिया है सपसी और घ्रेवी नहीं इनसे अभी पूछ कर बनाती हूं पहले तो जो एना मैं अपना खाना वागरा बनाती हूं और बाद में जो एना आप से मिलती हूं यहाँ पर यह रहे मेरे चावल उनको जो है न अभी दोग कर पानी में डाल दूंगी तो अपना चावल जो है न वो बन जाएगा और मैं बाहर गई थी इन से पूषने के लिए कि क्या बनाऊं ग्रेवी में तो तभी याद आया कि तरस्टे को जो है न मैंने डाल बनाई तो इतनी सारी जोहना बच गई थी कोड़नट वाली डाल है मेरी तो क्या हभा कि धरस्टे को जॉयना हमने सिफ लच में खाय ते डिनर में जॉयना में चावल नहीं खाते हैं तो अभी जॉयसी य्क टाइम के लिए है तो इतनी सारी जॉयना बच गई है तो अभी जॉय न इसी को गरम करे खाएंगे Depending um बनाएगी इसको आपी में डाल कि करती हूँ गरम पहले तो जो है ना चावल दो के इस पानी में डाल देती हूँ तो फिर जाना दाल को गरम करने के लिए रख दीती हो आज जो है ना व्लोग स्टार्ट करने में मुझे थोड़ी देर हो गए क्योंकि हुआ कि सुबा उठका ना मैं यहां पर मेरे बुक्स जो है ना वो पड़ रही थी मतलब यह जो बुक है वो कली आया था अनलाइन ओडर क करना तो क्या होता है कोई नई चीज हाथ में मिलती है ना तो बड़े शॉक से हम पड़े बुक्स बगरा बाद में जो है ना बोर हो जाते है मेरा हाफ जो है ना पैंडिंग था हो कब से ऐसे ही पड़ा हुआ है तो मैंने सुचा कि इसको पहले कंप्लिट कर दू और बाद म इनको यही पे छोड़ कर मैं गई बाहर मोबायल उटाया और जो व्लॉक्स जो है वो स्टार्ट किया तो अभी जो है ना मैंने चावल डाल दिये जब तक चावल पक जाते हैं तब तक जो है ना मैं यहाँ पे मेरे एक दो पेजिस तो कंप्लिट होई जाएंगे तो इनको इनको प्सक्राएंगे तो जो है मैं रीड करती हूं खाना बनातीयों लंच हम करते हैं उसके बास जो है ना मैं आपसे मिलती हूं अगर बीच मिंकुछ इंटरस्टिंग सा हुआ तो जो है लुट से शूट करके आपको दे दूँग ठीक है, चलो मिलते हैं लंच के बाद हेलो गुड इउनिंग अभी शाम के चार बन चुके हैं और हम जहां रहे हैं गोवा बागादर ग्रोसरी शॉपिंग के लिए जो हमारी मंदली ग्रोसरी शॉपिंग होती है उसके लिए वैसे तो हम बाइक से जाने वाले थे क्योंकि बारिश वागर भी नहीं है वहाँ पे प और सामान लेके वापस आते वक्त अगर बारिश हुई ना तो बहुत प्रोब्लम हो जाएगा सामान जोए सब बिख जाएगा और खराब हो जाएगा इसलिए जाना हम जा रहे कार्ट से देखते वहापे अगर कुछ शूट करने को मिला तो शूट करेंगे नहीं तो तो मैं जाती हूँ शॉपिंग करने के दे और आपसे जोएगा मैं आकर वापस फिर से मिलती हूँ कर दो कर दो कर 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 तो फ्रेंस अभी जो है ना हम शौपिंग करके वापस आ गए है अभी जा रहे एक घर रास्ते में है और यह जो बोल रहे ना इनको भूख लगिया बोल रहे अभी मैंने वहाँ पर याद दिला है था कुछ चाहे क्या खाने को करके तो बोले नहीं अभी नहीं चाहे पेट ब को ना अभी व रास्ते में जो गोबी मंचरन मिलता है ना हमारे आतेवाग घर के पास उसके आदत लग चुकी उसके आसपास पहुचो ना ता उसे ना भूख लग जाती है अभी अभी मिलना गुछ जाती है और यहाँ पेच्छ हमारा सामान दो बैक भरके लेक आए है तो कुछ कुछ सामान जो नहीं मिला बाका इधर बजर में बटर वगड़ा तो जाना अभी यहाँ लोकल शॉप से लेंगे तो चलो चलते है पहले कर और उसके बाद जाए ना आपको ग्रॉसरी तो नहीं दिखाऊंगे लेकिन घर पहुचने के बाद जाना आपसे बात करती पैट्रोलपया ते यूज तेट्यू तेंक यू नहीं को डॉच मुका गाड़ी का पैट बढ़ने जा रुझ यहाँ अभी प्रेशित बूख लगी है तो आप ही ज़ए ना हम पैट्रोल पॉम पहुचे पैट्रोल पॉम अब भी डालेंगे गाड़ी में पेट्रोल, क्योंकि गाड़ी को लगी है बूक एक हजार मम हजार का खाना खाएगा गाड़ी गाड़ी कितने का खाना खाएगी हजार का खाएगी चलो जा आप से जो ही न मिलते हैं घर पे पहुशने के बाद दीक है यहां पे जो यह उपर प्लांट है ना जिसको वाइट फ्लावर्स आए है उसके ना बारिश में पत्ते बहुत गिरते हैं और उसके सारे जो पत्ते ना इस पौदे के उपर गिरते हैं पूरा जो पौदा है ना जैसा फंगस में उसको लाई तरह से तो इसके जो आए बार बार वो निकालने पत्ते है यहार पर जो पत्ते गिरते है और यहाँ पे जो बाकी के सब प्लांट्स आपने तो देखे हिए हों graduated बहुत से वीडियो में और यहां पे मैं जो है न वेट कर रही हूं हमारे ब्रेड वाले का मतलब जो गोवन ब्रेड लेके आता है न पाव पोड़ी वगर वही वैसे तो मैं जब गोवा बागादर में गई थी न तब वहां से जो पोड़ी होते न वो लेके आये थी लेकिन घ पाव वाला मैंने यहां पे सिर्फ दोई लिए है क्युंकि उनको पाव चाय न इसले बाकि तो मेरे लिए उनक पोड़ी लेकर आय थी ना मैं वो है अभी जोैना बनानी है सिर्फ सब ची तो हम जो है ना घर आ गई है सबसे पहले घर आकर मैंने बनाई चाय पी लिए और उसके बाद जो भी ग्रॉसरी लेकर था आए थी वह सब आपने अपनी जगह पर रखती क्यों कि एक बार उस ऐसे रख दो कि बात में करेंगे करके तो ऑइसी के वैसी पड़ी रहती है इसलिए मैं हमेशा क्या करती हूँ कि सबसे पहले आकर ग्रॉसरी रेकर हम जब भी आते हैं घर पे तो मैं पहले ग्रॉसरी को अपने जगब पे रख देती हूँ बाद में उतना काम आसान हो जाता है तो मैंने ग्रॉसरी को रख दिया अपनी जगह पे और अभी डिनर का टाइम हो गया टाइम मतलब अभी डिनर में जैसा कि आपने देखा ना कि मैंने गोवन ब्रैड लिया है अभी मुझे बनानी है सबजी तो अभी जैना मैं पहले बनाऊंगी सबजी और उसके बाद जैना आपना डिनर कंप्लीट करेंगे तो मैं जैना इस फ्लॉक को अभी यही पर एंड कर देती हूँ और आपसे जैना मैं कल फिर से मिलने आऊंगी तब तक के लिए बाई बाई एंड थैंक यू फा वाचिंग अगर आप मेरी चैनल पे नहीं हो तो चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राब करने ना बूले बाई बाई